भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के मद्देनजर देश भर में जारी आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत असम राइफल्स द्वारा निकाली गई साइकिल रैली शनिवार को इटावा पहुँची। शास्त्री चौराहे पर असम राइफल्स के जवानों ने स्वतंत्रता सेनानी पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की प्रतिमा की साफ सफाई कर माल्यार्पण किया। राष्ट्रीय स्वतंत्रता सेनानी परिवार के प्रदेश महासचिव एवं ब्रांड एम्बेसडर नगर पालिका परिषद आकाशदीप जैन बेटू के नेतृत्व में सेनानी परिजन अतुल सोनी, किशन कुमार पोरवाल, रामलखन यादव ने साइकिल रैली में आए असम राइफल्स के जवानों का माला और तिरंगा पटका पहनाकर स्वागत किया। उक्त रैली का फ्लैग ऑफ गत 5 सितंबर को शिलोंग से directorate general of Assam rifles मुख्यालय लेटकोर के director general lieutenant PC Nair ने किया था। फ्रीडम साइकिल रैली का नेतृत्व कर रहे मेजर मधुसूदन ने आज़ादी के अपराजय योद्धा जनपद के वरिष्ठ स्वतंत्रता सेनानी, जनपद के वरिष्ठ स्वतंत्रता संग्राम सेनानी स्वरूप कृष्णलाल जैन को नमन करते हुए उनके पौत्र आकाशदीप जैन का शॉल पटका पहनाकर सम्मान करने के साथ ही सेनानी पत्नी प्रेमशीला पांडे का उनके घर जाकर सम्मान कर मौजूद अन्य सेनानियों के परिजनों को सम्मानित करते हुए कहा कि रैली प्रगतिशील भारत के 75 वर्ष और इसके लोगों, संस्कृति, उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास की याद दिलाने के साथ साथ फिट इंडिया मूवमेंट को भी बढ़ावा देती है। बताया कि वे असम के शिलोंग से चलकर 3000 किलोमीटर की यात्रा साइकिल द्वारा तय कर रहे हैं। इसके साथ ही रास्ते में पड़ने वाले धार्मिक स्थानों, ऐतिहासिक स्थान और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के परिजनों को सम्मानित कर रहे हैं। इसके साथ ही युवकों को सेना में भर्ती होने के लिए उत्साहित भी कर रहे हैं। उनका मुख्य उद्देश्य देश की सेवा और उनकी रक्षा करने वालों को सम्मानित करना है। मेजर ने इटावा में मिले सम्मान के लिए सेनानी परिजनों का आभार प्रकट किया।